किसानों की तरफ से ये बार-बार कहा जा रहा था कि एक ट्रैक्टर रैली 26 जन्वरी को निकालना चाहते हैं और इसको लेकर कई हलकों में बहुत ज़्यादा सरगर्मी और चर्चा थी इस situation को देखते हुए दिल्ली पुलीस ने जो संयुक्त किसान मोर्चा जो major representative body है इस किसान protest का उनसे समवाद स्थापित किया जब ये ट्रैक्टर रैली निकाले हैं और जब ये ट्रैक्टर रैली निकलने की बात सामने आती है तो उस रैली का security concern भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो इन तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए जो Republic Day का जो security arrangement है वो disturb ना हो वो मुकमल तरीके से fail proof तरीके से जिस तरह से दिल्ली पुलीस हर पिछले दशकों दशकों से करते आई है उसको हम maintain रखें और साथ ही जो किसानों का जो farmers का सन्युक्त किसान मोर्चा का उनकी जो इच्छा tractor rally के रूप में दिल्ली में आकर उसे निकालने की थी उसको respect करते हुए दिल्ली के तीन जगों से जहां पर वो दिल्ली के मुहाने पे जहां बैठे हैं जो की सिंगु बोर्डर है टीकरी बोर्डर है और गाजीपूर बोर्डर है वहां पर से उन्हें सीधे जो बैरिकेड्स और जो सेक्योरिटी अरेंजमेंट जो हमारा लगा है वहां से उसे हटा कर उनको दिल्ली के अंदर उन मेन रोड्स पे कुछ किलोमेटर तक अंदर आएं और आने के बाद जो रिपब्लिक डे सेलिबरेशन और रिपब्लिक डे सेक्योरिटी अरेंजमेंट का जो आर्टेरियल रोड्स जो रिक्वार्मेंट है उससे थोड़ा पहले उनको दाहिने बाएं टर्न कराकर एक respectable stretch जो अगर उसको हम उसका आकलन करें तो करीब 63 से 64 किलोमेटर का stretch टीकरी बोर्डर से एंटर करने पर और वही करीब 62-63 किलोमेटर का stretch जब हम सिंगु बोर्डर से एंटर करते हैं तब और गाजीपूर से जब एंटर करते हैं तो तकरीबन 46 किलोमेटर का stretch जो total cycle है और जो expected tractors की संख्या है वो इस तरह से distributed हो कि ये जो circular circulation है ये एक optimum तरीके से ये peaceful और discipline तरीके से हो इस पर in principle agreement हो गया है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें